क्या आप जानते हैं कि जपान में स्कूल के बच्चे अपने स्कूल की सफाई करने में पार्टिस्पेट करेते हैं वो classroom को साफ करते हैं, restroom को साफ करते हैं, hallways को साफ करते हैं, every single day और कई बार उनके teachers भी उनका साथ देते हैं वो ऐसे क्यों करते हैं? शादिय सुनने के लिए आपको अजीब लगे कि बच्चे स्कूल की सफाई, पर क्यों? क्योंकि इसके पीछे एक बहुत इंट्रेस्टिंग सा reason है बुद्धिस्ब के हिसाब से जब आप सफाई करते हैं, किसी भी चीज़ की वो एक spiritual experience होता है जो आपके घर के काम है, अगर आप वो प्यार से करेंगे न वो मदद करेंगे आपकी spiritual growth के लिए और धीरे धीरे आपके दिल को भी एक तम से साफ कर देंगे ये बहुत जादा जरूरी है आपके अपने मन की शानती के लिए और उन लोगों की शानती के लिए जो आपके साथ रहते हैं सो आज के दिन की शुरुआत हुई है, कॉस्को ट्रिप से हम लोग लेके आए हैं ग्रासरी, सो उसमें सबसे पहले है, ये फ्रोजन ब्रॉकली उसके बाद मेरे पास है, ये प्लांट बेस्ट प्रोटीन क्योंकि मैं स्मूधी स्पीना चाहती हूँ, तो उसमें ये अच्छा काम करेगा स्ट्राबरी है, 35% क्रीम है, बटर के लिए और शेहद है, इस बार मैं ये फ्लाक सीट भी लेके आई हूँ और पालक, मश्रूम, और जिंजर और ये कुल्चे लेके आई हूँ, मैं चने के साथ खाने के लिए एपल है, औरंज है, एंड, क्यूकंबर है, अंडे है और थोड़ा सा दूद भी है अज बार दोस्तों, यासे हाल चाल है, आपके उमीद है कि आप लोग बहुत ज़गा हूँ आज मैं बहुत ज़गा हूँ उसकी वज़ा ये है कि आज वन वीक पास हो गया है मेरी फास्टिंग का जब मैं 16 और की फास्टिंग कर यह हूँ वैसे हमेशा से हम लोग कम खाने के कोशिश में रहते हैं, एक ही मील खाते हैं अच्छा गुड पूरे दिन में पर आप मैं सोच के 16 और तक चाय नहीं पीती हूँ सबहे उठके सिर्फ मैं निम्भू पानी पी लेती हूँ या फिर अपल साड़ विनेकर या फिर कोड़ भी गरम पानी उसके बाद मैं चाय भी अराउंड साथ बारा के करीब पीती हूँ और दिनर की हमारी कोशिश हो होती है कि हम लोग साड़े छे बजे तक दिनर कलें मैक्सिमम साड़े साथ तक हमारा मील हो जाना चाहिए सो अम वेरी हैपी और काफी अच्छा फिल कर यह हूँ मैं सो इसके बारे में जाला गयान हम फ्यूचर में देंगे हम बात करने वाले हैं ऐलर्जी के बारे में समय हुा है 11.45 कल मैं जो मेरा अखरी मिल दा छे बजे गाया सू इस वज़े से मैंने मेरी चाह पी है साद हीदस बजे पालोग 10 कEE अब मैं पीने वाली हूँ अब मेरा मील कहने वाली हूँ जो की होने वाला है, smoothie मैं खुद के लिए पे बनाऊंगे और हस्बन के लिए भी और बहुत ज़ादा मेरी कोशिश रहती है कि जो हम मेल खाएं वो पॉस्टिक हो लाइक सारी चीज़े हो उसमें फैट भी हो, फाइबर भी हो वितमिन्स भी हो अल्ट वाल्ट हो, सारा चीज़े मिंगी होनी चाहिए उसमें सो, smoothie बना लगते हैं 2 cup मेर लिए और पती के लिए उसके बाद हम बात करेंगे अलर्जी के बारे में guys, see these marks, I hope you guys can see यह मेरी अलर्जी के टेस्ट है किनने हुए हैं one two three four five zero 42 42 शुटी चीज़े टेस्ट ही है मेरी यार्म्स पर बाद बता टें, चल्ड़ी से смूदी बनासे है so, smoothie को बनाने के लिए मेरी içari ये blender use करें मैं आटी ब endlich Hoian रोटी खानी थी वह स्पीशल में या तो तेन होते पहला है और मुझे नहीं नहीं मिला अब मुझे वेट करनी तो बारा जब वो स्पेशल पे आएगा मेरी कोशिची जब मैं चीजे खरीदू और स्पेशल हूँ रगुलर प्राइस दे चीजे करीदा मुझे अच्छा नहीं लगता है आपको अच्छा लगता है तो इसमें हम क्या क्या अड़ करेंगे तो सबसे पहले हम अड़ करेंगे ओट मिल्क फोड़ा अंदाजे के साथ ही कर लो जादा आपको सीलेट लोगता है उसके बाद मैस अड़ करूंगी यह प्रोटीन पावडर जो कि है कॉसको सिल्या है हमने और गैनिक प्लांट स्कूप में 21 ग्राम्स है सो इसके दो स्कूप अड़ करेंगे क्योंकि हस्बेंड भी पीएंगे और वह जाते हैं सो उननों पाच जाएगा और मुझे भी हर एक हल्दी बंदे को राउंड 30 ग्राम प्रोटीन चाहिए होता है दिन में सो इसके बाद हमारी स्मूदी में हम ल तो एक बंदे को दिन में इसके करीब अगर दो चम्मच भर के खाए ना दो टेबल स्पून तो एनफ है तो मैं इसमें दो ही डालूंगी भर भर के उसके बाद हमारी स्मूदी में हम अड़ करेंगे बनाना एक बनाना गुद इनफ सब हम इसमें पालक अड़ कर लेते हैं ब कर लेते हैं और और मिक्स बैरी आड करें दो एक बना यहां पे पॉंच चुका है कंपक तो कुछ दाला केला थे अड़ा थे यह क्ली डे ऐख चुक है अड़ाइ बनाना जिया क्लिए ने जिसे सब्सक्त तो यह ज़िए दो अचे है प्र ज़िए अग्स के बिए लिए न ब देडी उसके बच्चे के लिए होती है आख चूरी कर लेते हैं मैं वाट्री बनाए है यह हम वाट्री बनाएंगे हमें डिस्ट्रब मत करें यह जो गाक सरते खाड़े है तो परेशान है पर बनाए है अच्क लाग रखनी पेंटी है वीर पेला ग्रास लाज़ा उसके लिए ग्रहा के रखनी है जो आपका ग्रहा के रखनी है तो सडी गली सबजी आप डाल दियागा वह आपको एक स्टोरी सुनाते हो मैं दोस्तों मिक्स कर लेते हैं अगर आपको लगगगा कि लिकृट का में तो पाणी आट कर्णा डेए लिए्ट करें पानी जाएजाने जाएख और की बत्रूट है नही अधा ठ्ली को नहीं आपका घ्टी आट करना था तुम यह जिखाओ कि रूकेट किसे बनता है जहारी किसे बनता ह मनना सामे ना जलिगाती okay so हमारी smoothie बन के तयार है सरड की जाए ही so पती को बड़े कप में देदेंगे क्योंकि उनको जादा जरूरत है उनको थोड़ी कमी चल रही है पॉस्टिक पॉस्टिक तताली so पती ने काफी बट ददिल कार के जीवडाली कर जिया दोस्तों पयले मैं रवियू जाए क्वेश निजरी तोड़ी देर जोड़ी बट पीटान विर वोगात्र है इस्ताली बहुत है यह स्मार्ट निए स्जूड़ बलोगे चलो पयो पयो मिष्ण पयो मिष्ण मिष्ण काठीड केला जान बैरीज है और दोस्तों आपको पहले भी बताया होगा कि जब भी मैं मेरे हस्बंड के फेस्टे पर कामरा कर देती है वो डिफरेंट परस्टेलिटी बन जाते है वो नॉर्मल ही रहते है और आपको पहला है क्या हो जाता है तो बस्टॉप के पास जो भी रेडिया होती है समान बेचने वाली वो गाओं वाले लोग ही वह से खरीते है क्योंकि शहर वाले लोग तो अंदर के बजारों में जाएंगे वो बड़े दोखे लोग होते हैं क्योंकि उनको पदा है कि जो भी खरीद के जाएगा वापस तवाएगा नी बास में बाट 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 के जाएगा क्योंकि आएगा ौके बात भाट बाट की ऑड़े लोग होते हैं जाव। इस नोले तो जाएगा गरत भी माम को ताले बाट काले फिका बाट इनको फूछ तब जाएगें तब्स प्रूटस्वालोंके तब अपना हरान हो गया कि बीपी कैसे आगी फिर वो मान लिया कि मैंने गलती से गलत कि यह मैंने सुटने के लिए रखे आपको दे दिये ले ले जी यह फिर उसे चेंज कर दिये कर दोटोगा दड़ी से बचें हो जोस्तों जब अब प्रोड़क्ट्ट्ट्टे जब अपर इसे करते हैं लोग सो इसलिए जब आप कुछ खाने के लिए बनवाते हैं खड़े हो कि बनवाना चाहिए जैसे मेरे पत्ती ने खाड़ के स्मूदी बनवारी है अपने अब उनके दिल में कोई शाक नहीं है कि मैंने कोई सीक्रेट इंग्रीडियन डाल दी होगी सो यह समूदी होने वाला है मेरा पहला मेल क्योंकि अदेचे सारा कोज़ा देखो गायस की निकाली होगी आयन दी वजाना एछेप कूब सारी आयरना और लेडीज को आयन काना बहुत अज़ूरी है अटो दूरी है अचाया करे आप़ी तो स्मूदी लेके पती के पास बैट और उनको परिशान करते और उनके साथ गप्षप करते यह हमारा कन्वरसेशन कर टाइबने वाला है और दोस्तों तो हमारे यहां गार्डन में एक दिन क्या हुआ कि एक रबिट वो रहा ऐसे अचानक से यहां पर आगया हमारे दोर के प और अब मैं जब देवादा गुल के सोनु करती ना वो आजाता है तो फिर उसे महा कुछ खाने के दे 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 लिए लेट्टस दे दे लिए बैरी ईज्या कुछ भी अब काफी देन हो गया कि वो आया नहीं है तो मैं उसको मिस्स कर ली थी और हमारे यावे मॉस्तम भी अच्छा हो रहा है असनु ने मैल टोना शूरू कर दिया है सोनु की स्टोरी दान सुनु ना गया है एं हस्बेन का फोन आ गया है काफी समा फोन पाती करेंगे अब कर्वा किया शुमु थेड़ी टूरी आ शूरूर सेब्स है I'm average at best, not fit for any glory, I'm too afraid to ask for the help that I need so dearly, why can't anybody see how I'm struggling with it? So if you know a lot of time, you will know that I always have a problem with allergies, which is seasonal, when it comes to spring, it will start and it will not stay in sleep, and then it will go away. If I also buy a medication from the counter, like the pharmacy outside, it will be fine with that. But last year it happened that the medication stopped, and then I went to the doctor and took the prescription for allergies. And he also worked with me and then he did not work. And the allergy is such that my allergy has been a lot of years. And there is a lot of water out of my nose. You will not believe that my condition is so bad. Especially when I make roti like this, it also plays in my nose. And the water out of my nose, it will sneeze from my nose. I have to clean my nose every time. It was a lot of difficult to make roti for me. And I thought that maybe I have an allergy from gluten. That's why this is happening. So we went to the allergy test yesterday. I went to the doctor. And I think 42 different things he tested me. I haven't made a lot of videos. But you can see these pictures. These are all the red marks. These are different things. So what do they do? They put marks on your nose. Clean it. Then the product like Billie's liquid. Keep your skin on your skin. And then shake it from your skin. It's a bit painful. And then it goes into your skin. Whatever rashes you get. And if you are in any place or in any place. Then you have allergies from those things. And the doctor tested 42 things. I have allergies from 40 things. I didn't have allergies from 1 or 2. The rest of everything is allergies. So it was very difficult. And when I told the doctor about this condition. Because he asked if you have an underlying condition. Because sometimes you get a prescription. You get allergies from them. So when I told him that I have rheumatoid arthritis. He said that his immune system was more active. Before that it was only seasonal. Now all the time. He feels that there is a danger. It has been overactive. He has been overactive. Which is why he can't do a lot of things. But he said that he sprays in the nose. Or I can get a prescription. And the doctor said that. Injunction course. You have to do a course. I don't know. I don't know. 5 years of course. Every week. Injunction. And every week. Injunction. In a few months. Then in months. Then every year. I think it is 5 years. I can't do any injections. So I will find a way to heal myself. Or heal myself. Or do a child. Or do anything. Injunction program. I have been convinced that I will not do it. So yeah. So yeah. This is about allergies. Information. That I am allergic to everything. That's exciting. It's very sad. And when I have told him that I am allergic to all things. That I am not allergic to me. Oh actually yeah. When I have told him that when I make a roti. Then I have a lot of acne. That I am not a gluten allergy. He said that when you have food allergy. With some food items. So his symptoms are completely different. He doesn't have symptoms of your nose. Like. The water doesn't get out of the nose. So. You have no food allergy. You have only environmental allergies. So. Whatever things in the air. That's almost all. That's all. That's all. That's all. Grass. Pollen. Anything. That's all. That's all. That's all. So. I hope. You will find out of the allergy information. It will be good. It is not good. It is not good. But. If you have these symptoms. You must also test yourself. And know yourself. Which things are allergic to them. Keep it safe. Keep it safe from them. Keep it safe from them. You have some of the pets. And don't keep it in the pets. Like. I have a lot of allergies. I have a lot of allergies. He said that. I have a lot of allergies. I have a lot of allergies. I have a lot of allergies. I don't like the allergies. But I don't like the baby. I don't like the baby. If I have to keep it. I don't like the baby. I don't like the baby. So. There is another thing. That's all. That's all. So yeah. That's it. When I was tested. I was tested on Instagram. Many friends thought. I have been hyped. I have been rash. I have been rash. I have been chinted. I have been chinted. How many messages. So. I didn't have any allergies. I was tested. So. It was rash. Now. They are all my arms. So. So. Guys. This information. I had to give you today. I hope this video will be good. If it's good. Then please. Subscribe to my channel. And. You can connect with me. You can follow me on social media. You can follow me on Instagram. You can talk to me on Instagram. You can talk to me on Instagram. I will see you in a new video. Until then. Don't forget. Also. You guys. Are beautiful. The way you are. Stay happy. Confident. And strong. You guys can do any freaking thing. Bye. Lalu. I love you. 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 You please. Get your, dog, ass. Go Hawes. Go Haw Represent. Go Haw Illinois. Go Haw密. झाल झाल झाल